नमस्कार, lead India में आपका स्वागत है। भारत एक महान राष्ट्र है और उसने कभी अपने पड़ोसी देशों पर अतिक्रमण नहीं किया, लेकिन अगर tripura के मुख्यमंत्री Biplav Kumar Deb की बात माने तो भारत Sri Lanka और Nepal में अपनी सरकार बनाने वाला है। दरअसल tripura के मुख्यमंत्री ने एक विवादास्पद बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि Amit Shah bhartiye janta party का विस्तार करना चाहते थे, जिसमें वो Nepal और Sri Lanka में सरकार बनाने की योजना बना रहे हैं। Biplav Kumar Deb ने कहा कि Amit Shah ने यह बात तब कही थी जब वो बीजेपी अध्यक्ष थे। उन्होंने कहा कि Amit Shah ने यह बात राज्य के गेस्ट हाउस में कई कार्यकर्ताओं की मौजूदगी में कही थी। गौरतलब है कि Biplab Deb बेतुके बयान देने के लिए मशहूर हैं, लेकिन यकीन नहीं होता कि किसी राज्य का मुख्यमंत्री इतना गैर जिम्मेदाराना बयान दे सकता है।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।